हाय फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। देखिएगा, यहाँ हम गुलाब का अंकुर निकाल रहे हैं जो कि रिफिल नुमा साइज़ का यह सायन है। आठ दस अंकुर के साथ में इसे आप फली हुई जो फूल फला हुआ है उस ब्रांच को लाइए जिसमें आठ से दस अंकुर हो नीचे तक, तो आठ दस पत्तियों की लकड़ी देखिएगा वहाँ फ्लावर फला हुआ है। उसके नीचे लगभग आठ से दस पत्तियों की लकड़ी जो रिफिल साइज़ की हो, रिफिल से मोटी हो तो भी चल जाएगी, उसको काट के लाइए और उसे गीले कपड़े में लपेट के रखिएगा जब तक आपको कल में करने का है, तब तो दो चार दिन तक आप इसे कर सकते हैं। इस प्रकार आप आपके परिचित पड़ोस से, गार्डन से या किसी के यहाँ से आप इस प्रकार के अंकुर लाइएगा तो देखिएगा यहाँ दूसरे प्रकार का एक फिर है, रिफिल नुमा साइज़ है। इसका अंकुर कैसे निकालने का, जो अंकुर रहता है उसके ऊपर एक सेंटीमीटर ऊपर या आधा सेंटीमीटर ऊपर से आपको ब्लेड इंसर्ट करना है और हार्ड वुड जो रहता है, जो टाइट वाला पोर्शन, उसके अंदर से डाल के उधर अंकुर के नीचे एक सेंटीमीटर बाहर निकालना है, डोंगी नुमा, डोंगी नुमा देखिएगा इस प्रकार, देखिएगा इस प्रकार। और जब इसके साथ में बार्क के साथ में छाल के साथ में हार्डवुड आता है तो हार्डवुड को आप चाकू की नोक से धीरे से निकाल लीजिएगा। वह एक डेलिकेट वर्क है, बहुत ही स्किलफुल। तो मैं अभी फ़िलहाल में पहले अंकुर ही निकाल रहा हूँ पूरे, देख लीजिएगा अंकुर पूरे निकालने जा रहा, निकाल रहा हूँ मैं। तो देखिएगा यहाँ सायन किस प्रकार सिलेक्ट करने की मैंने बता दी है कि जो फूल फलता है, फूल फला हुआ है या तो अभी दो चार दिन पहले झड़ चुका है, ऐसी ब्रांच का सिलेक्शन करने का। वह फूल की जो डंठल है उसके नीचे दस से बारह पत्तियों का ब्रांच आप कट करके लाइए, तो जितना मोटा होगा उतना अच्छा अंकुर निकलेगा, ख्याल में रखिएगा। तो मिनिमम ऐसे फ्लावर सिलेक्ट करते वक्त, सायन सिलेक्ट करते वक्त कम से कम रिफिल जो रहती है डॉट पेन की, उसके साइज़ की ब्रांच सिलेक्ट करना कम से कम, एकदम पतली नहीं। तो यह गुलाब का सीजन भी बताना चाहूँगा। गुलाब का बेस्ट सीजन है विंटर सीजन, नवंबर माह से लेके फरवरी माह तक आप कर सकते हैं। अब देखिएगा जो अंकुर हमने निकाले उसके साथ हार्डवुड आया है बार्क के साथ में, छाल के साथ में, तो धीरे से उसमें जो हार्डवुड है उसे टिप जो है, टोक जो है चाकू का, उससे धीरे से उला लीजिए, देखिएगा। और एक बार उल गया तो नाखून से धीरे से देखिएगा इस प्रकार पकड़िएगा और सिर्फ हार्डवुड को खींचिएगा ट्विस्ट करके। यहाँ देखिएगा, यहाँ बहुत डेलिकेट वर्क होता है, लेकिन आप जब पकड़ते हैं छाल तो छाल को फोल्ड नहीं पड़ना चाहिए, श्रिंकेज नहीं आना चाहिए, यह प्रिकॉशन आपको लेने का है। यह देखिएगा मैं नाखून से खींच रहा हूँ उसे, इधर के पार्ट को पकड़ के छाल को, यह देखिएगा।
इस प्रकार यहाँ अंकुर हमने निकाल लिया। अब यहाँ फिट करने जाएँगे तो यहाँ अंकुर किसी विशेष गुलाब का आपने लाया हुआ है, जो भी गुलाब आपको पसंद है। अब किस पौधे पे grafting करनी चाहिए? तो जंगली गुलाब के प्लांट तैयार कर लिए, पर जंगली गुलाब लाओगे कहाँ से? इसीलिए आपको मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आपके इधर अगर से इस प्रकार के गुलाबी गुलाब के पेड़ है, देखिए यहाँ गुलाबी गुलाब बहुत बड़ा होता है गुलाबी गुलाब, इसकी टहनियाँ बरसात में लगा दीजिए कटिंग करके, या बहुत बड़ा पेड़ होगा उसको छटिंग कर दीजिए आप अक्टूबर माह में, तो आपको नवंबर माह में इस प्रकार की नई नवेली ब्रांचेस मिलेगी। तो मिनिमम ब्रांच आपकी रिफिल नुमा चाहिए जिस पे आप कलम कर सकते हैं। इस पेड़ पे लगभग 20 से 25 ब्रांचेस निकल चुकी है, जो कि अक्टूबर में हम कट की थी और अभी दिसंबर माह में हम बांध रहे हैं इस पर। तो देखिएगा जो जहाँ से ब्रांच निकली है उसके नज़दीक पास में ही आप कांटे तोड़ लीजिए, पूरे कांटे जितने हैं, क्योंकि आप बांधते हो कि आपको चुभ सकते हैं, इसलिए पूरे कांटे चाकू से ऐसे निकाल लीजिएगा और उसके बाद में ही आपको आई बडिंग करने की। तो आई बडिंग करने के लिए नेल कटर इस्तेमाल कीजिए। तो दो सेंटीमीटर का एक खड़ा चाप मारिए, जो कि सिर्फ छाल कटना चाहिए। तो देखिएगा, और पत्ती भी कट कर लीजिएगा उतने पार्ट की, ताकि आपको कलम बांधने में तकलीफ ना आ जाए। पत्ती और कांटे दोनों निकाल लीजिएगा जिस पार्ट पे आप कलम कर रहे हैं। तो खड़ी चाप मारने के बाद में आप चाकू की नोक उसमें डालिए और छाल को ढीली कर लीजिएगा, जिस प्रकार मेरे बेरी के वीडियो में और संतरे की वीडियो में मैंने डाला है। तो छाल को ढीली कर लीजिएगा और उसे बेंड कर करने के बाद में वह छाल जो है, मुंह उसका छाल का ओपन होगा और उसमें फिर आप अंकुर को डालिएगा। देखिएगा अंकुर के साथ में यहाँ मैंने दो, दो चार दस अंकुर साथ में निकाले थे। अंकुर के साथ में हार्डवुड आया हुआ है, उसे धीरे से चाकू की नोक से ऐसा निकाल लीजिएगा, बिल्कुल इजीली निकल जाता है। समझ लो आपकी, देखिएगा, और ये इस प्रकार नाखून से उसे खींच लीजिएगा। यह देखिए, यह निकल चुका है। और अगर से एक हाथ थोड़ा सा पोर्शन चिपका हुआ है हार्डवुड का, उसे भी चाकू की नोक से धीरे से निकाल लीजिएगा। यह देखिएगा, यह हार्डवुड का पार्ट है। तो छाल सिर्फ आपको अंकुर के साथ में डालने की है दोस्तों। यह देखिएगा, फिर से छाल थोड़ी, छाल के साथ में हार्डवुड था लटका हुआ, उसे हम निकाल रहे हैं। बिल्कुल हार्डवुड का कोई पार्ट नहीं चाहिए वहाँ पर अपने। तो यहाँ डेलिकेट वर्क है, बहुत नाजुक काम है यहाँ आई बडिंग का। अब ये देखिएगा सफ़ेद पार्ट है हार्डवुड का।
अब देखिएगा, सिर्फ वहाँ पर अपनी छाल बची है और देखिएगा थोड़ा सफ़ेद वाला पार्ट है हार्डवुड का, देखिएगा उसे निकालना बड़ा ज़रूरी है, जो कि अंकुर के पास में तक गया है वहाँ, तो वहाँ जुड़ने नहीं देगा। क्योंकि जब फूड मटेरियल जब इसे ज्वाइन करता है तो अगर अंकुर तक अगर फूड मटेरियल जो पैरेन्चाइमा सेल है जो घाव भरने का काम करती है, वहाँ अंकुर तक पहुँचना ज़रूरी है। लेकिन अंकुर तक अगर से आपका अंकुर पे ही हार्डवुड रहा तो कैसे ज्वाइंट होगा, होगा ही नहीं। इसलिए अति आवश्यक है कि हार्डवुड का एक भी पार्ट अंकुर के पास में ना हो। अब देखिएगा, देखिएगा खड़ी चीरा मार रहे हैं हम दो सेंटीमीटर की। यहाँ देखिएगा, यहाँ दो सेंटीमीटर खड़ी चीर जिसे सिर्फ छाल कटी है, और वो टिप से देखिएगा छाल को ढीली कर रहे हैं हम, टोक डाल के ढीली कर रहे हैं, बेंड करके ढीली करने का, तो जल्दी मुंह फाड़ लेती है वहाँ। और उसके बाद में जब हम फिट करते हैं तब वो जो आई बडिंग हमने आई का चीरा मारा है उसको बेंड करने का, देखिएगा मैंने बेंड किया, ये देखिएगा उंगली से थोड़ा बेंड, बेंड करने के बाद वो मुँह फाड़ लेती है। और उसके बाद में एक तरफ की छाल को धीरे से बगाते हुए ले जाना है और उसके अंदर उसको बिठा देने का है, किसे, बड को, हार्डवुड पे वहाँ बड को बिठा देने का टोटली, और थोड़ा दबा देने का, नहीं भी दबाए तो बैठ जाती है, ऐसे दबा देने का। और उसके बाद में आपको इसे बांधने का है पॉलीथीन से। अब पॉलीथीन स्ट्रिप आपको तैयार करनी है, तो जनरली पॉलीथीन स्ट्रिप, अगर पॉलीथीन टेप नहीं है आपके पास में तो आप पॉलीथीन स्ट्रिप कैसे तैयार करेंगे, तो देखिएगा कभी-कभी आप काट भी सकते हैं। मैंने जैसे भी अंकुर बांधने के बाद कट कर दी, तो आप अगर से कट नहीं करते तो भी चलेगा। कब तक, पंद्रह से बीस पच्चीस दिन रखिएगा, और उसके बाद में अगर से आपका अंकुर जिंदा है तो आप ऊपर का पार्ट, अंकुर के ऊपर का पार्ट कट कर दिए ताकि पूरा फूड मटेरियल अंकुर को मिले। अब यहाँ कितने दिन के बाद में बढ़ेगा, तो यहाँ जो पॉलीथीन स्ट्रिप की बात बताना चाहता हूँ मैं, पॉलीथीन स्ट्रिप आपके यहाँ जो किराना दुकान से पॉलीथीन पतली वाली, एकदम पतली वाली जो पॉलीथीन है उसकी स्ट्रिप तैयार कीजिएगा। वो खड़ी खड़ी स्ट्रिप काटेगा, वहाँ स्ट्रिप भी चल जाती है आधा फीट की लगभग, इसमें, इसमें और मैंगो grafting में लगभग एक फीट का आपको ज़रूरी है। तो अभी यहाँ अंकुर आपने बांध दिया अपने पसंदीदा गुलाब का, और यहाँ 20 से 25 दिन में बढ़ना चालू हो जाएगी। अब जब यहाँ 2 से 3 सेंटीमीटर अंकुर निकल जाएगा तब आपको यह पॉलीथीन ब्लेड मारकर छोड़ देने की है। तो इस प्रकार आप एक ही गुलाब पर, एक ही गुलाब के पौधे पर कट करके जितनी ब्रांचेस है उतनी ब्रांचेस पे आप कलम करके 10 से 15-20 वैरायटी के गुलाब आप तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका सीजन अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ये 4 महीने विंटर के हैं।
और इसे कैप वगैरह पहनाने की गरज नहीं, लेकिन धोखे से अगर से पानी आ गया, समझो पानी का मौसम है, तो कैप पहना सकते हैं, एक ख्याल में रखिएगा। लेकिन विंटर सीजन में जनरली पानी नहीं होता। तो आप इस प्रकार रूट स्टॉक के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि जंगली गुलाब अगर से आपको नहीं मिलता तो आप जो यहाँ गुलाबी गुलाब है जो जनरली अपने इधर पाया जाता है, बड़ा फूल होता है, बड़ा पौधा भी होता है, पाँच से सात फीट दस फीट ऊंचा होता है। इस पौधे के बीस बीस सेंटीमीटर की लकड़ियाँ, पंद्रह से बीस सेंटीमीटर की लकड़ियाँ आप बरसात के सीजन में जैसे जून जुलाई में लगा दीजिए, तब आपको नवंबर माह में उससे अच्छी कौली वाली ब्रांच निकलेगी, जिस पे आप यहाँ बडिंग कर सकते हैं। और जनरली इसका भी रूट स्टॉक बहुत ज़बरदस्त काम करता है। जंगली गुलाब के रूट स्टॉक पे जनरली जो नर्सरी वाले होते हैं, जंगली गुलाब उनके पास में होता है मदर प्लांट करके, उसके वाफे लगाते हैं वो लोग, जैसे लहसुन के वाफे लगाते हैं, नज़दीक नज़दीक चार चार पाँच पाँच सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे कांडियाँ लगा देते हैं गुलाब की, जंगली गुलाब की, बीस सेंटीमीटर लंबी, पंद्रह से बीस मिनट, और उस पर कलम बांधते हैं। तो इस प्रकार आप विविध प्रकार के गुलाब तैयार कर सकते हैं। Thank you.